अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Huzaifa gardening. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे ही होंगे। मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा जो मैंने फर्टिलाइज़र के बारे में बताया है, तो आज की इस वीडियो में ना दोस्तों मैं आपसे वही शेयर करने वाली हूँ कि अगर आपके पौधे पे फ्लावरिंग नहीं हो रही है ना, तो जो फर्टिलाइज़र मैं आपको बताने वाली हूँ ना, अगर वो आप अपने गुलदाउदी के प्लांट पे या क्राइसेंथेमम के प्लांट पे डालते हो ना, तो जिस तरह से मेरे पौधे पे फ्लावरिंग हो रही है ना, इसी तरह से आपके भी प्लांट पे फ्लावरिंग होने लगेगी। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहे। मैं गुलदाउदी के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ। इसकी कटिंग किस तरह से लगती है दोस्तों, इसकी देखभाल आप विंटर में किस तरह से कर सकते हो कि आपके भी पौधे पे इस तरह से हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग होगी, और इसका प्राइस कितना होता है नर्सरी पे, इस पौधे को आप लाते हो इसको किस तरह की मिट्टी देनी, सभी की सभी बातें मैं गुलदाउदी के बारे में आपसे शेयर करूंगी। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहें, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, पूरा देखिएगा। आप यहाँ से कुछ अच्छा ही सीख कर जाने वाले हैं दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं ना, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, मेरी वीडियो को आप बार बार देखना चाहते हो, मेरी वीडियो को पसंद करते हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो। जैसे ही मैं कुछ भी नया वीडियो डालूंगी ना, तो मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलेगी अगर आप मेरे सब्सक्राइबर रहोगे तो। इसीलिए मैं सब्सक्राइब करने के लिए बोल रही हूँ। और पास में जो बेल आइकन का बटन है ना दोस्तों, उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कुछ भी नया वीडियो अपलोड करूँगी इसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ये देखें दोस्तों, यही है वो मैजिकल फर्टिलाइज़र जिसको अगर आप डालोगे ना तो ये बिल्कुल मैजिक की तरह आपके पौधे पे काम करेगा। आपके पौधे में अभी कलियाँ बनी हुई है और फ्लावरिंग नहीं हो रही है, तो इस फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र को आप डालोगे ना, फिर जिस तरह से मेरे पौधे पे फ्लावरिंग हो रही है ना, इस तरह से आपके भी प्लांट पे फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये मैजिक की तरह काम करता है। आप किसी भी फ्लावरिंग प्लांट में आप इसको देते हो ना, तो आपके ना पौधे में ना बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होने लगती है दोस्तों। तो ये बहुत कमाल की चीज़ है। इसे बोलते हैं दोस्तों सरसों खल्ली या मस्टर्ड केक। ये आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगा। ये पच्चीस तीस रुपए के जी आपको मिलता है मार्केट में। तो एरिया एरिया के ऊपर भी प्राइस डिपेंड करता है। क्राइसेंथेमम में कलर्स की अगर बात करूँ ना, तो बहुत सारे कलर्स आपको नर्सरी पे देखने को मिल जाएंगे। अलग अलग बहुत सारी वैरायटीज़ मिलती हैं। ये जो वैरायटी है मेरे पास ये है ना, इसे बोलते हैं पम पम वैरायटी। तो ये भी बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट होता है दोस्तों। एक इसकी हाइब्रिड वैरायटी भी आती है, मैं इसकी पिक्चर लगा दूंगी, आप लोग देख लेना। उसमें बहुत बड़े बड़े साइज़ के फ्लावर आते हैं। ये मेरा येलो कलर है, इसको मैंने अभी अभी दो चार दिन पहले ही नया नया ऐड किया है। मेरे पास येलो कलर नहीं थे।
इसमें दोस्तों विंटर में फ्लावरिंग होती है, समर में दोस्तों इसमें फ्लावरिंग नहीं होती। पर ये जो पौधा है ना, ये एक परमानेंट प्लांट है। एक बार ले आते हो ना तो ये सालों साल आपके गार्डन में बना रहता है। कटिंग से ईजिली प्रोपोगेट हो जाता है।
cutting लगाने के लिए दोस्तों मैं बोलूँगी रेनी सीज़न बहुत ही बेस्ट सीज़न होता है। इसकी कटिंग लगाओगे ना रेनी सीज़न में, एक भी कटिंग इसकी फेल नहीं होगी। ये ईजिली कटिंग से ग्रो हो जाता है। कटिंग लगाने के लिए ये देख सकते हो, कुछ इस तरह की आप स्टेम ले सकते हो इसकी। और ये इसका नोड एरिया यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये नोड एरिया है, ये नोड एरिया है और ये नोड एरिया। तो सिर्फ आपको नीचे से कट करना और दो तीन चार नोड एरिया को लेकर मिट्टी में आप सैंडी सॉइल में लगा देते हो ना, तो इसकी कटिंग ईज़िली लग जाती है, इसका पौधा ईज़िली तैयार हो जाता है। तो ये तो कटिंग की बात हो गई। अगर आप इसको नर्सरी से लाते हो ना, तो इसको किस तरह की मिट्टी देनी चाहिए, तो इस पौधे को ना दोस्तों वेल ड्रेन्ड मिट्टी में लगाएं जिसमें पानी रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि इस पौधे को थोड़ा मॉइस्चर पसंद होता है दोस्तों। ज़्यादा सौगी नहीं कर देना, सौगी कर दोगे फिर आपका पौधा मर जाएगा। तो इसको थोड़ा सा मॉइस्चर पसंद होता है, तो इसको वेल ड्रेन्ड मिट्टी में आप लगाएं जिसमें पानी बिल्कुल नहीं रुकना चाहिए, जिसमें एक भाग मिट्टी हो, एक भाग खाद का हो जिसमें वर्मी कंपोस्ट या कॉर्डन कंपोस्ट हो, और एक भाग सैंड का हो जिसमें रेत जिसे या बालू बोलते हैं, इसका होना चाहिए। और फर्टिलाइज़र में दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसमें डीएपी ज़रूर आपको ऐड करना, जब इसका पौधा आप लगाते हो तो चार से पाँच दाना सीवीड भी आप एक चम्मच आप इसमें ज़रूर डाल लीजिएगा। सीवीड बहुत अच्छा होता है, फ्लावरिंग में भी हेल्प करता है और पौधे को चलने में, सर्वाइव करने में मदद करता है, पौधे की जड़ों को स्ट्रांग बनाता है। तो एक चम्मच आपको सीवीड ज़रूर ऐड कर लेना। एक चम्मच साफ फंजीसाइड आप किसी भी पौधे को लगाते हो ज़रूर ऐड डालिएगा दोस्तों, पौधे को फंगस वगैरह लगने से बचाता है, साफ बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। आप कभी भी किसी भी प्लांट में ना बीच बीच में ऐसे साफ का पानी डाइल्यूट करके, पानी नॉर्मल पानी में डाइल्यूट करके आप मिट्टी के जड़ों में दे देते हो ना, प्लांट आपका हमेशा हेल्दी कंडीशन में रहता है। तो साफ बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों प्लांट्स के लिए, तो इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा कोई भी आप पौधा रिपोर्ट करते हो, लगाते हो तो। और एक चम्मच मैं बोलूँगी आपको दोस्तों एप्सम सॉल्ट, जिसे मैग्नीशियम सल्फेट बोलते हैं, आपको ईज़िली मार्केट में मिल जाएगा, एक चम्मच वो भी डाल लेना। इससे आपकी, आपका पौधा हेल्दी भी रहता है, पत्तियों में चमक रहती है बनी हुई, ठीक है। तो इस तरह की मिट्टी आपको तैयार करनी और इस तरह का फर्टिलाइज़र आपको देना है इस पौधे में। आपके पौधे में अगर इस तरह से कलियां बनी हो ना, फ्लावरिंग नहीं हो रही है, इसको डाल दोगे तुरंत ही फ्लावरिंग होने लगेगी दोस्तों।
तो यहाँ पे मैंने आधा बाल्टी पानी ले लिया है, क्योंकि मेरे पास पौधे काफ़ी ज़्यादा हैं। जैसा कि मैं आपको गार्डन टूर कराती ही रहती हूँ, आपने तो देखा ही होगा मेरे पास काफ़ी प्लांट्स हैं, इसीलिए मैं इसको सरसों खली को आधा केजी के करीब मैं इसमें भिगो रही हूँ। आप अपने प्लांट के अकॉर्डिंग देना, क्योंकि इसको ज़्यादा नहीं डालते हैं प्लांट में। मैं जब मेरा ये तैयार हो जाएगा ना, जब मैं अपने पौधे में दूंगी ना किस तरह से इसकी क्वांटिटी लेनी है, इसकी वीडियो भी मैं आपसे शेयर ज़रूर कर दूंगी, ताकि आप लोगों को भी जानकारी मिल जाए। तो इसको बिल्कुल पतला करके देना। अभी तो मैंने इसमें आधा के जी के करीब सरसों खली भिगो दिया है और इसको खुला नहीं रखना है, ठीक है दोस्तों। इसमें मक्खियाँ बहुत ज़्यादा लगने लगती हैं। इसको करीब दस दिन के लिए ना आपको किसी सेमी शेड वाली जगह में इसको ढक करके, ऊपर से किसी भी चीज़ से आपको ढक करके रख देना है।
और हर दो दिन तीन दिन में आप किसी डंडे की मदद से इसको हिलाते रहोगे, इसको ज़रूर से आपको हिलाना है ताकि जो सरसों खली है ना मिक्स हो जाए अच्छे से पानी में। और इसका इसका ना आपको दोस्तों बिल्कुल ये दस दिन में आपको इसका लिक्विड तैयार मिल जाएगा। और लिक्विड को निकाल के पानी में डाइल्यूट करके एकदम पतला करके आपको पौधे की जड़ों में देना है। पौधे की जड़ों में मिट्टी में देना है आपको, इस पे पत्तियों पे नहीं देना है, वरना फंगस भी लगा देगा आपके पौधे पे। तो ये बहुत काम की चीज़ है, इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और इसको 10 दिन के बाद ही आपको यूज़ करना है, इसको 10 दिन तक कम से कम भिगो कर रखना है। एक और फर्टिलाइज़र मैं आपको बता रहे बता दे रही हूँ दोस्तों, जिसे बोलते हैं डीएपी। ये आपको फूल बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, फ्लावरिंग को दोस्तों बूस्ट कर देता है। डीएपी बहुत काम की चीज़ है। जब आपका ये मस्टर्ड केक वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार हो जाए और इसको जब आप पानी में डाइल्यूट करके पौधे में देने लगो बिल्कुल पतला करके, तो उसमें एक पॉट के अकॉर्डिंग चार से पाँच दाना आपको डीएपी ज़रूर ऐड कर लेना है। और उस डीएपी को ना दोस्तों आप ओवरनाइट के लिए भिगो कर रख सकते हो उसी लिक्विड फर्टिलाइज़र में। और डीएपी घुलने में थोड़ा सा टाइम लगता है और उसको अगले दिन आप मिट्टी में दे सकते हो। तो ये बहुत काम की चीज़ है और किसी भी आप प्लांट में दे सकते हो इसको, जिसमें अगर फ्लावरिंग नहीं हो रही है ना तो उसमें ना कलियाँ बना देगा ये और फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा हेवी क्वांटिटी में होने लगेगी। तो ये बहुत काम की चीज़ है, इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि मेरी ये छोटी सी वीडियो, छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पसंद आई होगी। मेरी ये छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रहे ना, थोड़ी सी भी आप लोगों के लिए काम की रहे ना, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि जिन लोगों को पता नहीं है मेरे ज़रिए उन लोगों को भी जानकारी मिल सके। फिर मिलती हूँ किसी नई वीडियो के साथ, किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। और फिर से मैं बोलना चाहूँगी दोस्तों, पास में जो घंटी का बटन है ना उसको भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि मैं जब भी कुछ भी नया वीडियो अपलोड करूँगी मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो फिर मिलती हूँ किसी नई टॉपिक के साथ। खुश रहें, अपना ख्याल रखें, हैप्पी गार्डनिंग।